दोस्तों भी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि एक मेल आया था यूट्यूब की तरफ से, उसके अंदर टैक्स इंफॉर्मेशन हमको फिल करने के लिए बताया गया था और अगर हम 31 मई 2021 तक टैक्स इंफॉर्मेशन हमारी नहीं सबमिट करते हैं तो जून से हमारा जो भी हमारी टोटल अर्निंग्स होगी उसका 24% डिडक्ट हो जाएगा, उसके बाद में हमको पैसा मिलेगा। अब आखिर किस चीज का यहाँ पे टैक्स कट रहा है, कितना टैक्स कट रहा है, सारी बातें ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाकर बता दी है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाकर जरूर देख सकते हैं। अब मैं आज आपको वीडियो में बताने वाला हूं कि आखिर जो टैक्स इंफॉर्मेशन हमको किस तरह से सबमिट करनी है, क्या प्रोसेस है, पूरा मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि काफी सारे क्रिएटर्स को अभी भी प्रॉब्लम आ रही है और उन्होंने टैक्स इंफॉर्मेशन अभी तक सबमिट नहीं करी। तो वीडियो पूरा देखना, पसंद आए तो इसको लाइक कर देना, ज्यादा ज्यादा शेयर कर देना और चैनल पर नया सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दे, घंटी के निशान को दबा दे ताकि आने वाला हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो बिना कुछ देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो।
तो दोस्तों यहाँ पे हमने लॉगिन कर लिया है गूगल एडसेंस अकाउंट में। तो सबसे पहले आपको एडसेंस अकाउंट में लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे आप पेमेंट्स में जाएंगे तो भी आपको यहाँ पे देखिए मैनेज टैक्स इन्फो का यहाँ पे मैसेज रिफ्लेक्ट हो रहा होगा। इसके अलावा ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे भी ये देखिए मैसेज आ रहा है और नीचे है मैनेज टैक्स इन्फो। तो आप किसी पे भी क्लिक करके और यहाँ पे टैक्स इन्फॉर्मेशन सबमिट कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ तो ये देखिए मैनेज टैक्स इन्फो, तो यहाँ पे ऐड टैक्स इन्फॉर्मेशन का नीचे ऑप्शन आ गया। ये देखिए मैनेज टैक्स इन्फो यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोवाइड और अपडेट योर टैक्स इन्फॉर्मेशन, और यहाँ पे नीचे की तरफ यहाँ पे देखिए यहाँ पे ए टैक्स इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे सबसे पहले आपको वेरीफाई कर लेना है, लॉगिन कर लेना है दोबारा। और यहाँ पे जैसे आप करेंगे तो यहाँ पे ये देखिए यूनाइटेड टैक्स इन्फो और यहाँ पे what type of account is Dhiren Sharma, तो इंडिविजुअल है तो इंडिविजुअल, और अगर कोई कंपनी का एंटिटी है तो आप नीचे नॉन इंडिविजुअल एंटिटी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंडिविजुअल ले लेता हूँ क्योंकि मैं इंडिविजुअल अकाउंट है। इसके अलावा यहाँ पे नीचे are you a citizen और resident of the United States, तो मैंने नो कर देता हूँ। अब यहाँ पे select W eight tax form type, तो ध्यान से देखिए यहाँ पे दो टाइप है, एक है W eight B E N और एक है W eight E C I. तो यहाँ पे क्या अंतर है दोनों में? यहाँ पे ये अंतर है कि ऊपर वाला जो है नॉन यूएस इंडिविजुअल्स के लिए है, जबकि नीचे वाला कंपनी जो कि बिजनेस एंटिटी है उनके लिए है। तो आपको ध्यान रखना है, आपको ऊपर वाला सेलेक्ट करना है डब्ल्यू एट बी ई एन। ये देखिए यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे सारी डिटेल्स भी यहाँ पे दी हुई है। ये देखिए आगे की तरफ आप देखेंगे टैक्स ट्रीटी बेनिफिट्स के लिए डब्ल्यू एट बी एन हमको जो फॉर्म है वो फिल यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं start W eight B N form. यहाँ पे जैसे ही ऑप्शन आ गया, इनेबल हो गया, इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम करेंगे दोस्तों यहाँ देखिए नेम ऑफ द इंडिविजुअल, तो यहाँ पे नाम आ गया है। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डीबीए डूइंग बिजनेस एज, तो अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो यहाँ पे डाले, नहीं तो इसको खाली छोड़ दे। अब यहाँ पे नीचे से आपको कंट्री सेलेक्ट करना है, मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये देखिए। इसके अलावा यहाँ पे Tax payer identification number foreign TIN, तो क्या होता है ये टिन, जो आपका पैन कार्ड होता है वही आपका टिन नंबर होता है। इसके बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं इसमें कि क्या डालें, तो यहाँ पे आपको पैन कार्ड नंबर आपको सिंपली डालना है। ये देखिए मैं यहाँ पे अपना पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पे टिन जो आपका पैन है वही कहलाता है इंडिया में। अब यहाँ पे आप देखेंगे एड्रेस, तो यहाँ पे आपको एड्रेस डाल देना है जो आपने यहाँ पे एडसेंस अकाउंट में दिया है, सेम वो का वो एड्रेस आपको यहाँ पे डाल देना है। और पोस्टल एड्रेस सेम है तो यहाँ पे आप इसको सेलेक्ट कर लें और यहाँ पे नेक्स्ट कर दें। और यहाँ पे मैं अपना स्टेट भी यहाँ पे ले लेता हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट कर देता हूँ। तो ये सारी इंफॉर्मेशन हो गई। अब है टैक्स ट्रीटी, तो यहाँ पे आपको पता होगा कि इंडिया वो टैक्स ट्रीटी बेनिफिट यहाँ पे मिलते हैं, तो यहाँ पे मैं इसको यस कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे यस कर लेता हूँ, तभी यहाँ पे जो टैक्स ट्रीटी बेनिफिट है वो हमको मिलेगा। फिर यहाँ पे चेकबॉक्स यहाँ पे सेलेक्ट करके फिर यहाँ पे हमको कंट्री यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, तो मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए अब यहाँ है स्पेशल रेट्स एंड कंडीशंस, तो यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन है सर्विसेज, तो सच एज एडसेंस, तो इसको हमको यहाँ पे चेक बॉक्स में सबसे पहले यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है स्पेशल रेट्स एंड कंडीशंस के लिए। और यहाँ पे आर्टिकल एंड पैराग्राफ है, तो इस पे जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आर्टिकल सेवन हमको सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे विड्रॉइंग रेट के अंदर हमको यहाँ पे जीरो परसेंट सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे नीचे जो चेक बॉक्स है इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इस तरह से नीचे जाएंगे तो यहाँ देखिए motion pictures and TV royalties, तो इसको भी हम चेकबॉक्स सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे ये देखिए जैसे हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आर्टिकल पैराग्राफ के अंदर जाएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे article 12 and paragraph to a second select कर लेंगे। और विड्रॉइंग रेट यहाँ पे 15% यहाँ पे, क्योंकि टीटी बेनिफिट है तो यहाँ पे मिलेगा। फिर यहाँ पे चेकबॉक्स सेलेक्ट करके वापस से यहाँ नीचे की तरफ अदर कॉपीराइट में आर्टिकल 12 सेलेक्ट कर लेंगे और विड्रॉइंग यहाँ पे वापस से 15% और चेकबॉक्स सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में हमको नेक्स्ट कर देना है। तो इस तरह से आपको सावधानी से सारी चीज़ें ऐसे कैसे कर देनी है अगर आप एक इंडिविजुअल क्रिएटर है तो। और यहाँ पे जैसे हम करेंगे तो यहाँ देखिए फॉर्म यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे चेकबॉक्स सेलेक्ट करके हमको नेक्स्ट कर देना है। तो इस तरह से यहाँ पे हमने सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल कर दी है, काफ़ी इजी है। और यहाँ पे देखिए सारी आ चुकी है। अब यहाँ पे फुल लीगल नेम, तो जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स में नाम है आपको वो यहाँ पे डाल देना है। मेरा है धीरेन्द्र शर्मा, तो मैं यहाँ पे धीरेन्द्र शर्मा यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। और यहाँ पे are you the person listed in the signature section, yes I am the person. और अगर आप किसी के बिहाफ पे कर रहे हैं, एजेंट है, यहाँ पे नीचे की तरफ आप देखेंगे सारी चीज़ें दी हुई है, तो आप यहाँ पे ये सेलेक्ट कर सकते हैं नीचे वाला। मैं यस कर देता हूँ यहाँ पे और नेक्स्ट कर देता हूँ, क्योंकि मैं खुद यहाँ पे जो लीगल नेम है मैं खुद हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे ये ले लेता हूँ। अब है यहाँ पे नीचे की तरफ, अब यहाँ पे लिखा हुआ है activities and services perform in US, तो यहाँ पे नो कर देता हूँ। यहाँ पे चेकबॉक्स सेलेक्ट कर लेना है आपको। अब यहाँ पे देखिए स्टेटस चेंज एफिडेविट, तो यहाँ पे है are you providing tax info for new और एग्जिस्टिंग पेमेंट्स। तो अगर आपने पहले से यहाँ पे कोई पेमेंट लिया हुआ है तो आपको नीचे वाला यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपका पहले से ही कोई एडसेंस से पेमेंट आया हुआ है कभी भी, तो आपको यहाँ पे नीचे वाला ये वाला इसको चेकबॉक्स सेलेक्ट कर लेना है।
और अगर आप नए हैं, अभी तक आपका कोई भी पेमेंट रिलीज नहीं हुआ, तो आपको ऊपर वाला ऑप्शन ले लेना है। मेरा ऑलरेडी पेमेंट आ चुका है इसलिए मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके नीचे यहाँ पे चेक बॉक्स दिया हुआ है तो यहाँ पे मैं वो सेलेक्ट कर लूँगा। तो अगर आपका नया यहाँ पे पेमेंट आने वाला है कोई भी तो आप ऊपर वाला करें, और अगर ऑलरेडी आ चुका तो आप यहाँ पे देखिए नीचे वाला करके चेक बॉक्स सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर दें। तो इस तरह से आपको सारी डिटेल डाल दी है और आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये देखिए अप्रूव्ड हो चुका है, सारी इंफॉर्मेशन हमने यहाँ डाल दी और मेल भी मेरे पास आ चुका।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा कि किस तरह से यहाँ पे आपको टैक्स इंफॉर्मेशन है वो सबमिट करनी है। और अगर अभी तक आपने नहीं की तो जल्दी से जाइए और सबमिट कर दीजिए ताकि आप यहाँ पे 24% जो डिडक्शन होने वाला है उससे बच सके। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जाने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना और चैनल पर नए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाने से पहले सब्सक्राइब जरूर कर दे, घंटे के निशान को दबा देना ताकि आने वाला हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.